हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। मैं हूं आपकी नेहा, राजस्थानी रसोई विद नेहा ब्लॉग्स में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे ब्लैक फॉरेस्ट केक, बिल्कुल बाजार जैसा। तो और टी पैन में बनाएंगे, जिसमें हम चाय बनाते हैं, चाय की फ्राई पैन में। No tin, no egg and no oven in kadai. तो वीडियो देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ऐसी हमारी न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए। तो आइए हम बनाते हैं ब्लैक फॉरेस्ट केक। तो हमने यहाँ लिए कढ़ाई और गैस का फ्लेम हमने लो रखा है और कढ़ाई को हम हीट होने के लिए रख देंगे। तो हम डालेंगे इसमें नमक। नमक हमने पहले भी चार से पाँच बार यूज किया है, तो इसी तरीके से हमें नमक कढ़ाई में डाल लेना है। और अब हम डालेंगे इसमें स्टैंड। इस तरीके से स्टैंड रख लेंगे। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप इसकी जगह प्लेट भी रख सकते हैं और इसको हम ढककर रख देंगे प्री हीट होने के लिए। तो अब हम लेंगे इस तरीके से चाय का फ्राई पैन और अब हम इसको कर लेंगे ग्रीस। तो हम डालेंगे इसमें एक चम्मच ऑयल, रिफाइंड ऑयल। आप इसकी जगह बटर भी ले सकते हैं। तो अब हम इसे इस तरीके से ब्रश से हम ग्रीस कर लेंगे। हमें चारों तरफ से अच्छे से ग्रीस कर लेना है ऊपर तक। तो यहाँ पर हमने ये ग्रीस कर लिया है चाय का फ्राई पैन। और अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच मैदा डस्टिंग के लिए। इससे हम चारों तरफ लगा लेंगे मैदे को, जिससे केक हमारा आसानी से निकल आएगा। और अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप इसकी जगह बटर पेपर भी लगा सकते हैं। तो हमने यहाँ चाय के फ्राई पैन को कर लिया है तैयार। तो हम इसको रख देंगे साइड में। तो अब हम कर लेते हैं ड्राई इंग्रेडिएंट्स की तैयारी। तो हमने लिया है यहाँ पर एक बाउल और हमने लिया है यहाँ पर छन्नी। और अब हम डालेंगे यहाँ पर एक कप भरकर मैदा, और ये तो टू फोर्टी एम एल है मैदा। और अब हम डालेंगे इसमें one fourth cup milk powder, और ये थर्टी एम एल है। और अब हम डालेंगे इसमें कोको पाउडर, ये वन थर्ड कप है, वन ट्वेंटी एम एल। और अब हम डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून नमक, मतलब एक चुटकी। और इन सभी चीज़ों को हम छान लेंगे, जो गुठलियाँ हैं वो निकल जाएं। इस तरीके से हमें छान लेना है। तो हमने यहाँ पर सभी चीज़ों को छान लिया है और इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर हमने मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे। और अब हम लेते हैं एक दूसरा बाउल और हम लेंगे इस तरीके से विस्कर जिससे हम मिक्स करेंगे। और अब हम डालेंगे यहाँ हाफ कप चीनी, पिसी हुई नॉर्मल चीनी है घर की, इसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। और अब हम डालेंगे वन फोर्थ कप दही। दही एकदम मीठा होना चाहिए, खट्टा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और अब हम डालेंगे इसमें one fourth cup refined oil. और अब हम डालेंगे चॉकलेट एसेंस, या आप वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं इसमें। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, लिक्विड फॉर्म में आ जाए जब तक। हमें इसे बराबर चलाते रहना है पाँच से छः मिनट तक। तो यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, पाँच मिनट हो गए हैं। तो अब हम डालेंगे इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स। हम दो बार में डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। तो इसे हम मिक्स कर लेंगे। और जो बचा हुआ भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं हम उसको भी डाल लेंगे इसमें। और अब हम लेंगे यहाँ पर हाफ कप दूध और उसको हम आधा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर ही हम डालेंगे, नहीं तो हमारा जो केक का बैटर है वो गीला हो जाएगा। तो हमें इसे मिक्स करना है अच्छे से। अभी जो बचा हुआ दूध है हम उसको भी डालेंगे, थोड़ा सा बचा कर रख लेंगे। और जो बचा हुआ दूध है हम पूरा इसमें डाल लेंगे। तो यहाँ हमारा बैटर अभी भी थोड़ा गाढ़ा है, तो हमने आधा कप दूध और लिया है और उसको हमने आधा ही डाला है, मतलब चार से पाँच चम्मच और डाला है दूध इसमें। और इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और दूध को अब हम नहीं डालेंगे इसमें, इसी दूध से हम बैटर तैयार कर लेंगे। तो हमारा बैटर हो गया है रेडी। और अब हम डालेंगे इसमें one tablespoon baking powder और one four tablespoon baking soda. और अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच दूध, जिससे ये बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा एक्टिवेट हो जाए इसलिए। और हमें बिल्कुल हल्के हाथ से अब मिक्स करना है इसको, बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है।
तो यहाँ पर हमारा बैटर रेडी है। तो अब हम इसको फिल कर लेंगे चाय के फ्राई पैन में। तो यहाँ पर हमने पूरा फिल कर लिया। उसको दो तीन बार हमें डैप डैप कर लेना है जिससे एयर बबल्स जो हों वो निकल जाएं। और हमारी कढ़ाई भी हो गई है प्री हीट। तो हम उसमें रख देंगे चाय का फ्राई पैन जिसमें हमने केक का बैटर डाला है और उसको हम इस तरीके की प्लेट से ढक देंगे और इसको हम तीस से चालीस मिनट के लिए रख देंगे बेक होने के लिए। और इसे हम ऊपर से भी किसी बाउल या किसी बर्तन से ढक देंगे। तो हमने लिया यहाँ पर दो चम्मच पिसी हुई चीनी और उसमें हम डालेंगे आधा कप दूध और इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये हमारा शुगर सिरप बनेगा। आप इसकी जगह पानी भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर दूध लिया है। तो हमारा शुगर सिरप बिल्कुल तैयार है। इसको हम रख देंगे साइड में। तो हमने यहाँ पे लिया ये घिया कस, कद्दूकस लिया है इस तरीके से। और हम हमने लिया यहाँ पर डार्क कंपाउंड चॉकलेट इस तरीके से। और अब इसे हम कद्दूकस कर लेंगे केक पर गार्निशिंग करने के लिए। तो हमें इस तरीके से गार्निशिंग करने के लिए केक को कद्दूकस कर लेना है और इसको हम फ्रिज में रख देंगे। तो हमने लिया यहाँ पर एक कप क्रीम, व्हिप्ड क्रीम ली है और इस तरीके से हमने लिया है बिस्कर और हमने एक गहरा बर्तन लिया है, उसमें डाल लिए हैं बर्फ़ के टुकड़े और उसमें ही हम रख लेंगे ये व्हिप्ड क्रीम का बाउल। और इसको हमें बराबर चलाते रहना है जिससे क्रीम हमारी व्हिप्ड हो जाए। तो यहाँ पर व्हिप्ड क्रीम को मिक्स करते करते कम से कम पाँच मिनट हो गए हैं और इसको अभी हमें और अच्छे से फेंटना है जिससे व्हिप्ड क्रीम अच्छे से गाढ़ी हो जाए। तो यहाँ पर व्हिप्ड क्रीम को मिक्स करते करते ट्वेंटी मिनट मतलब बीस मिनट हो गए हैं। इस तरीके से हमें बाउल उल्टा करके देख लेना है, हमारी व्हिप्ड क्रीम बिल्कुल तैयार है। तो हम इसको कढ़ाई के पानी के साथ ही इसको हम फ्रिज में रख देंगे जब तक हमारा केक रेडी नहीं होता है। तो हम एक बार केक को भी चेक कर लेते हैं बीच से।
तो केक अभी हमारा रेडी नहीं है, तो अभी इसे हम दस मिनट के लिए और रख देंगे। तो यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं और एक बार हम केक को चेक कर लेते हैं। तो केक भी हमारा रेडी है। यहाँ पर चालीस से पैंतालीस मिनट लग गए इस केक को बनने में। और केक ठंडा होते ही हमने इस तरीके से केक के स्लाइस कर लिए हैं। हमने तीन पोर्शन में इसको कट कर लिया है। और अब हमने लिया है सबसे लास्ट का केक का पोर्शन और उस पर हम डालेंगे जो दूध का हमने सिरप बनाया था उसको हमें डाल लेना है। इस पर आठ से दस चम्मच डाल लेना है, जिससे केक एकदम मॉइस्ट हो जाए अंदर तक। तो यहाँ हमने सिरप डाल लिया है और अब हम लगाएंगे व्हिप क्रीम इस पर और इसे हम चारों तरफ फैला लेंगे व्हिप क्रीम को केक के ऊपर। तो हमने यहाँ पर अच्छे से व्हिप क्रीम लगा ली है। तो अब हम रखेंगे इसके ऊपर दूसरी लेयर केक की और इसी प्रोसेस से हमें शुगर सिरप लगा लेना है। हमें इसी तरीके से केक पर शुगर सिरप लगा लेना है। तो यहाँ पर हमने शुगर सिरप लगा लिया है। तो अब हम लगाएंगे इस पर भी व्हिप्ड क्रीम और इसको भी हम अच्छे से फैला लेंगे व्हिप्ड क्रीम को। हमें इसे अच्छी तरीके से लगाना है जिससे ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए केक पर। तो यहाँ पर व्हिप्ड क्रीम लगा ली। तो हम रखेंगे इसके ऊपर थर्ड लेयर और इसी प्रोसेस से हम इसके ऊपर भी शुगर सिरप लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने शुगर सिरप लगा लिया है। तो इसके ऊपर भी हम व्हिप्ड क्रीम लगा लेंगे और इसे भी हम अच्छे से केक के ऊपर स्प्रेड कर देंगे।
और केक की एक अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। तो यहाँ पर केक हमने अच्छे से क्रीम लगा ली है और अब जो बची हुई व्हिप्ड क्रीम है उसको हम साइड से भी लगा लेंगे इस तरीके से और केक की एक अच्छी सी फिनिशिंग दे देंगे। इस तरीके से हमें केक रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर हमने केक एकदम रेडी कर लिया है व्हिप्ड क्रीम लगाकर। और अब हमने लिया है फोर्टीन नंबर का नोज़ल और इसमें भर लिए व्हिप्ड क्रीम और इस तरीके से हम एक फ्लावर से बना लेंगे। तो हमें इसी तरीके से एक फ्लावर पूरी केक पर बना लेनी है साइड से। और तो हमने यहाँ पर फ्लावर बना लिए हैं केक पर। और अब हम इसके बीच में डालेंगे जो हमने कद्दूकस किया हुआ चॉकलेट रखा था, डार्क चॉकलेट, उसको हम बीच में इस तरीके से फैला लेंगे। तो हमने यहाँ पर चॉकलेट को लगा लिया है और अब हम लगाएंगे इस तरीके से चेरी, जो बाज़ार में बेकरी की शॉप पे आसानी से मिल जाती है। तो हम इस तरीके से लगा लेंगे। आप कोई भी डिजाइन्स बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने केक पर लगा लिया है और जो साइड से गंदा हो रहा है तो उसको हम टिश्यू पेपर से साफ़ कर लेंगे प्लेट को। और जो बची हुई चॉकलेट ग्रेट की हुई है उसको हम साइडों से लगा लेंगे इस तरीके से हाथ से। तो हमारा केक बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसे रख देंगे फ्रिज में एक घंटे के लिए ठंडा होने के लिए। और जब ठंडा हो जाए एक घंटे बाद इसको कट करके ज़रूर खाइए और सबको खिलाइए। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी केक की अच्छी लगे लाइक करना ना भूलें और अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयरिंग करें। Thank you and जय श्री कृष्णा। आप सभी को फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।